bhagalpur जिला के सबौर प्रखंड के फरका पंचायत के इंग्लिश गांव में पानी का जलस्तर घटने के साथ ही गंगा का कटाव काफी तेज हो गया है। कटाव के कारण इंग्लिश गांव का ग्रामीण पथ 100 मीटर गंगा में विलीन हो गया और कई घर गंगा में समा गए, जिसके कारण अब भागलपुर कहलगांव एनएच पर भी खतरा मंडराने लगा। एनएच कटाव की जगह से मात्र 300 मीटर दूर है। गंगा के कटाव से ग्रामीणों में दहशत का माहौल बना हुआ है। वहीं एनएच पर भी कटाव का खतरा मंडरा रहा है, जबकि अभी तक प्रशासन की ओर से कटाव रोकने का कोई भी प्रयास नहीं किया गया है। अगर जल्द इस पर कार्य शुरू नहीं किया जाता है तो कुछ दिनों में गांव के साथ साथ एनएच पर भी खतरा देखने को मिलेगा। जगदीशपुर प्रखंड के पुरैनी उत्तरी में नदी में पानी आ जाने से बांध के टूटने का खतरा मंडराने लगा है, जिससे वार्ड संख्या तेरह के 50 घरों के लोग भयभीत हो गए हैं। लोगों का कहना है कि नदी का बांध टूटा हुआ है, पानी अधिक हो जाने से बिजली के 11,000 तार के पोल के गिरने का भी खतरा हो गया है, जिससे वहां के लोगों को पानी और बिजली दोनों से डर लग रहा है। स्थानीय लोगों का कहना है कि अधिकारियों को यह सब पता है, फिर भी कोई कुछ नहीं कर रहा है।
कटाव कब से हुआ है?
जब से ये पानी का शुरुआत हुआ है सर, तब से कटाव है। जब जब पानी आया कटते जा रहा है।
क्या डर सता रहा है?
डर सता रहा है कि गांव भस जाएगा कटाव और होने से, बिजली का पोल उलट जाएगा, ट्रांसफार्मर उलट जाएगा तो करंट आ जाएगा, उसमें आदमी मर जाएगा। यही सब।
कोई पदाधिकारी यहाँ है?
जी अभी तक तो कोई अधिकारी नहीं आया। आज विधायक जी को भी फ़ोन किया गया था और पहले भी हुआ था और एस को भी सुना कि फ़ोन हो गया, लेकिन अभी तक कोई अधिकारी नहीं आया।
पहले भी किए थे।
ये बांध का कटाव कब हुआ है?
यही कि पानी जा रहा है इससे कट कटा हो रहा है।
क्या डर सता रहा है?
हो सकता है मोहल्ला भस जाए हो सकता है मोहल्ला में पानी घुसेगा कैसे रहेगा पोल गिर जाएगा।
बिजली है?
हाँ बिजली है।
लाइन अभी है?
हाँ लाइन तो है।
किसी को सूचना दिया है?
ये दिया सूचना। दिया था हाँ कोई नहीं आया हम सूचना दिया था।
क्या कोई आया?
कितना दिन से बोन कटा हुआ है ये?
ये तो सर लगभग दो साल हो गया सभी लोग आते हैं देख के चले जाते हैं कोई ध्यान भी नहीं देते हैं। और जब जब पानी आता है तो रोज दिन दिन ये बढ़ने बढ़ते जा रहा है।
कोई पदाधिकारी भी आए थे क्या?
नहीं कोई बड़े अधिकारी नहीं आए थे पटना से कोई टीम आए थे। वो कौन हाँ देख कर गए दो साल हो गया देने से।
देख कर गए तो कोई।
bhagalpur जिले के शाहकुंड प्रखंड में बुधवार को चौथे चरण के लिए वोटिंग दिन भर होती रही। मूसलाधार बारिश के बीच मतदाताओं का उत्साह चरम पर रहा। मूसलाधार बारिश भी मतदाताओं को वोट डालने की राह में बाधा न बन सकी। बारिश में भी मतदाताओं का यह उत्साह सिर्फ एक बूथ पर नहीं बल्कि प्रखंड के सभी बूथों पर वोटरों की लंबी लंबी कतारें नजर आई।
शाम चार बजे तक संतावन प्रतिशत मतदान हो चुका था। 19 पंचायत के विभिन्न पदों के लिए कुल उन्नीस सौ निन्यानवे प्रत्याशी चुनाव मैदान में हैं, जिसके लिए पूरे प्रखंड में 246 मतदान केंद्र बनाया गया था। वहीं निष्पक्ष चुनाव कराने को लेकर सुरक्षा को पुलिस अधिकारी व पदाधिकारी लगातार भ्रमणशील रहे। बीडीओ सह निर्वाचन पदाधिकारी अभिनव भारती घूम घूम कर मॉनिटरिंग कर रहे थे। वहीं उड़न दस्ता टीम व पुलिस पदाधिकारी लगातार भ्रमणशील थे। सभी प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला 22 अक्टूबर को सबौर के कृषि कॉलेज में मतगणना के दौरान होगा। बिहार पंचायत चुनाव को लेकर भागलपुर ज़िले में सातवें चरण में होने वाले पंचायत चुनाव में गोराडीह प्रखंड में होने वाले चुनाव के लिए नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई। बारिश की वजह से दोपहर तक प्रखंड परिसर खाली दिखा। दरअसल दोपहर के बाद अपने समर्थकों के साथ विभिन्न पदों के लिए पहुँचे प्रत्याशियों ने पर्चा दाखिल किया। चुनाव आयोग के मुताबिक गोराडीह के पंद्रह पंचायतों से मुखिया पद के लिए पहले दिन बाईस अभ्यर्थियों ने पर्चा दाखिल किया, जबकि सरपंच पद के लिए 10, वार्ड सदस्य के लिए 120, पंच पद के लिए 48 एवं पंचायत समिति के लिए 17 अभ्यर्थियों ने पर्चा दाखिल किया। प्रखंड परिसर में नामांकन प्रक्रिया शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न कराए जाने को लेकर पुलिस प्रशासन ने सुरक्षा के पुख्ता इंतज़ाम किए हैं। दोपहर तक बारिश होने की वजह से सड़क पर रुक रुक कर जाम लगती रही। दोपहर के बाद बारिश थमी, उसके बाद नामांकन कराने के लिए प्रत्याशी प्रखंड परिसर पहुँचे। हालाँकि उनके समर्थकों को प्रखंड परिसर जाने तक रोक दिया गया था। बिहार में इन दिनों पंचायत चुनाव की धूम है और पंचायत चुनाव में नामांकन के पहले प्रत्याशियों को किन किन चीजों से गुजरना पड़ता है, उसी में से एक अनोखा नजारा हम आपको दिखा रहे हैं। कतार में हाथ में छाता लिए सड़क पर खड़े ये सभी इस बार पंचायत चुनाव में अपना भाग्य आजमाने वाले प्रत्याशी हैं। कोई वार्ड सरपंच, पंच, पंचायत समिति, जिला परिषद तो कोई मुखिया के लिए रेवेन्यू टिकट लेने के लिए भारी बारिश के बीच कतारबद्ध तरीके से अनुशासन के साथ सड़क पर खड़े नजर आ रहे हैं। इसी का नजारा हम आपको दिखा रहे हैं। बारिश में भीगते कई प्रत्याशियों ने यह आरोप भी लगाया कि यह इंतजाम प्रखंड स्तर पर होना चाहिए और अगर यहाँ पर करवा भी रहे हैं तो जो मूलभूत सुविधाएँ होनी चाहिए जिला प्रशासन के द्वारा अवश्य दिया जाना चाहिए था। बारिश में भीगते हुए इन प्रत्याशियों ने क्या कहा, सुनिए।
सुबह से खड़े हैं आप, किस पद के लिए आप खड़े हो रहे हैं? यहाँ किस लिए आए हुए हैं? कौन से टिकट के लिए? किस बात के लिए आप लाइन में लगे हुए हैं?
टिकट के लिए।
क्या चीज के टिकट के लिए?
नॉमिनेशन टिकट के लिए।
कौन ब्लॉक से आए हैं?
सबौर ब्लॉक।
सबौर ब्लॉक से आए हैं। कितना देर से खड़े हैं लाइन?
सुबह सात बजे से।
सुबह सात बजे से खड़े हैं। क्या उम्मीद लग रहा है और कितना टाइम लगेगा आपको टिकट लेने में?
उम्मीद तो नहीं लग रहा कि आज मिल जाएगा।
आज नहीं मिलेगा।
पूरे देश में एकता और भाईचारे का संदेश देने के लिए पश्चिम बंगाल से साइकिल यात्रा पर निकला युवक देर शाम भागलपुर पहुँचा। पश्चिम बंगाल के कुंज बिहार का रहने वाला निखिल सभी धर्म के लोगों को एकता का संदेश देने और राष्ट्र को सबसे ज्यादा महत्व देने और भारत को विश्व गुरु बनाए जाने का संदेश लेकर 800 किलोमीटर की दूरी साइकिल से तय करते हुए भागलपुर पहुँचा है, जिसके बाद निखिल सुल्तानगंज मुंगेर होते हुए साइकिल के द्वारा भारत भ्रमण के लिए निकल पड़ा।
तो मैं यही दूंगा, हमारे जो यंग जनरेशन जो है स्टूडेंट्स, हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन और भी अलग जितना भी धर्म है हमारे देश में, सब मिलके एक साथ रहो, क्योंकि अलग रहने में क्या फ़ायदा नहीं है। धर्म के नाम में जो दंगा हो रहा है, मारपीट हो रहा है, ऐसे हमारा, ऐसे मात करके हम लोग को इकट्ठा रहो के शिक्षा को आगे बढ़ाना है। जैसे कि हमारा शिक्षा आगे बढ़ेगा तो अमेरिका जैसे अभी फ़र्स्ट वर्ल्ड कंट्री है ना, ऐसे पहुँच सकते हैं हमारे देश भी।
भारत को अड़तीस।
bhagalpur के पीरपैंती प्रखंड के प्यालापुर एवं राजगांव अराजी पंचायत क्षेत्र के सीमानपुर, सवैया, बेलटिकरी एवं सरकंडा आदि गांव में शरद ऋतु के चतुर्दशी तिथि को आयोजित होने वाले परंपरागत झंडा मेला हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। रुक रुक कर हो रही बारिश के बावजूद लोगों ने पूरी श्रद्धा भक्ति के साथ पूजन कर महावीर झंडा को लेकर पूरे नगर का परिक्रमा कर मिलान के साथ पूजा अर्चना किया। इस अवसर पर बेलटिकरी, सरकंडा, सवैया, मथुरा, सीमानपुर में मेले का भी आयोजन किया गया, जिसमें पारंपरिक हथियार, लाठी, डंडा, तलवार आदि से लैस लोगों ने तरह तरह के खेल एवं कर्तव्य दिखाकर लोगों को जहां मंत्रमुग्ध कर दिया, वहीं संथाली नृत्य संगीत लोगों के बीच आकर्षण का केंद्र बना रहा। मेला में बिहार के कई जिलों सहित पड़ोसी राज्य झारखंड के भी सीमावर्ती जिलों से बड़ी संख्या में लोगों ने शिरकत किया। पीरपैंती विधायक ललन कुमार पासवान, जदयू अध्यक्ष विवेका गुप्ता, विधायक प्रतिनिधि ऋषिकेश सिंह सहित विभिन्न राजनीतिक दलों के नेताओं एवं पंचायत प्रतिनिधिगण ने मेला में घूम घूम कर लोगों को मेले की शुभकामनाएं दी। जगदीशपुर प्रखंड के भवानीपुर रोड के समीप मां शक्ति फ्यूल सेंटर जगदीशपुर का उद्घाटन किया गया। मौके पर वैदिक रीति से पूजा पाठ किया गया एवं पहले ग्राहक को आकर्षक गिफ्ट भी प्रदान किया गया। भारत पेट्रोलियम के अधिकृत विक्रेता के रूप में यह पेट्रोल पंप खोला गया है। निवेदक निरंजन कुमार पोद्दार ने बताया कि यहां पर पेट्रोल पंप खुलने से आसपास के लोगों को फायदा होने के साथ साथ bhagalpur हंसडीहा मार्ग पर आने जाने वाले वाहन चालकों को भी सुविधा होगी। उन्होंने कहा कि गुणवत्ता के साथ हम कोई समझौता नहीं करेंगे और ग्राहकों को बेहतर सेवा देना ही हमारा प्रयास होगा। मौके पर सैकड़ों लोगों की उपस्थिति नजर आई।